Brought to you by Ramsons.
Ramson's Red ZX one day वाला डियो।
Red Z X one day मतलब पूरे आठ घंटे चलने वाला डियो।
मनुष्य जो है अशरफुल मखलूकात कहा जाता है। पवित्र Quran उसे कहती है कि प्राणियों में अग्रगण्य है वो। वेद उसे कहता है अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्मा का अंश हूं। और Bible कहती है I am the divine flame, मैं ईश्वरीय ज्योति हूं। इतनी पतली सी स्किन जो कांटे से छिल जाए, इतना धीमे दौड़ना जिसे खरगोश पकड़ ले, इतनी कम दृष्टि जो एक जिराफ में सौ गुनी है, उसके बाद उसने इस पूरे विश्व पर अधिकार किया। और अब तो विश्व के दूसरे जो ग्रह हैं पृथ्वी के अतिरिक्त, उन पर अधिकार की चेष्टा कर रहा है। इसका कारण क्या है? इसका कारण है उसकी जिज्ञासा, इसका कारण है उसका असहमति में उठा हुआ हाथ। पूरे विश्व की समस्त प्रगति, चाहे वो आंतरिक हो, आध्यात्मिक हो, सांसारिक हो, सभी प्रगति असहमति में उठे हुए हाथों की है। lallantop क्या है? प्राथमिक रूप से मीडिया तो चल ही रहा है, चैनल्स तो चल ही रहे हैं, आपको क्यों देख रहे हैं लोग बात, आपसे क्यों बात करना चाहते हैं? एक छोटी सी इस यूनिट में लोगों की रुचि क्यों है? क्योंकि आप असहमत हैं, जो दिखाया जा रहा है उससे, जो कहा जा रहा है उससे, जिस दृष्टिकोण को प्रस्तुत करने का प्रयास चल रहा है उससे। तो मैं अपनी असहमति पर परम प्रसन्न हूं, और मैं जिस दिन सहमत हो जाऊंगा उस दिन मेरी यात्रा पूरी हो जाएगी। पहली बात तो ये, तो मेरी असहमति के कोने लगातार विस्तार पाते रहने चाहिए, मेरी खुद से अपेक्षा है, आशा है, और इसी का सातत्य मेरे अंदर है। और ये मैंने सीखा है अध्ययन से, ये मैंने सीखा है सत्संग से, कि मैं शुरू में ही ऐसे लोगों में बैठा हूं जिन्होंने मेरे अंदर ये असहमति का बीज डाला है। देखिए, अभी जैसे ये लोग सवाल पूछेंगे, इसके वार्म अप सेशन में आपने कहा Kumar Vishwas से ऐसा सवाल मत पूछिए जो पहले लोग पूछ चुके हैं। मैं इनसे दूसरी बात कहता हूं, निजी सवाल अपना मत पूछिए जो आपके अंदर है। आपके अंदर के सवाल की जिज्ञासा आपकी शांत होगी, दुनिया का क्या होगा, इतने बड़े श्रोता समूह का क्या होगा। इसीलिए भारत के ज्ञान की एक बड़ी परंपरा प्रश्नोत्तरी में है, सारी संहिताएं प्रश्नोत्तरी में है। मैत्रेयी पूछ रही हैं, याज्ञवल्क्य बता रहे हैं नव आरे मैत्रेयी। राम की कथा का गायन भी, वाल्मीकि कह रहे हैं मुझे ये कोई श्लोक नामक चीज मिली है, मैं इसका क्या करूं? तो नारद कह रहे हैं कि इसका किसी उत्तम महान चरित्र के विषय में वर्णन करो। तो किसका करूं? तो बोले वो रघुवंश में एक पैदा हुआ इक्ष्वाकु वंश में, रामो नाम जनः श्रुतः, जनः श्रुत वाला नाम है राम, उस पर बात करो। तो ये प्रश्नोत्तरी में पैदा हो रही है। जिस समाज के, जिस व्यक्ति के, जिस समूह के, जिस देश के प्रश्न समाप्त हो जाते हैं वो सड़ जाता है।
हिमालय से उतरती हुई धारा सदा किनारा तलाशती है, साथ साथ अपनी यात्रा भी तलाशती है। अगर वो धारा किसी जोड़ में, किसी पौंड में सड़ जाए तो वहां मछलियां होंगी, शैवाल होगी, लेकिन वहां काई भी होगी, पैर उलझाने वाली। तो मेरा मन है, मेरा अंतर है कि मेरी ये जो जिज्ञासा है, जो असहमति है कि नहीं, ये कविता लिखी, बहुत मुग्ध हुए, आनंद आ गया, फिर चार दिन बाद आया कि बात रह गई, कह नहीं पाए, तो अगली बात होगी नहीं मुझसे लोग ये इससे पहले कि ये पूछें सबसे अच्छी कविता कौन सी है, अभी लिखी जानी बाकी है, अभी लिखी नहीं।